बिहार के सियासी गलियारों में एक बार फिर से उपेंदर कुश्वाहा का नाम चर्चाओं में है उपेंदर कुश्वाहा ने जेडियू से स्थीफा दे दिया उसके बाद से उन्होंने अपनी एक नई पार्टी का निर्माण किया आपको बता दे कि अब उपेंदर कुश्वाहा एक यात्रा पर निकलने जा रहे हैं उपेंदर कुश्वाहा और नितीश के बीच अब ये जो आपसी लड़ाई है जुबानी जंग लगातार बढ़ती ही जा रही है आर पार की लड़ाई अब दोनों के बीच में देखने को मिल रही है उपेंदर कुश्वाहा ने ये कहा है कि वो जो यात्रा निकालने जा रहे हैं इसमें वो आम जनता से मुलाकात करेंगे और आम जनता से उनकी जनसमस्याई भी सुनेंगे साथी साथ उपेंदर कुश्वाहा ने ये कहा है कि करपुरी और लोहिया की विरासत को अब बचाने की जरूरत है और कहीं न कहीं अभी जो सरकार है उस सरकार में लगातार धांदली देखने को मिल रही है और विकास का काम नहीं हुआ है एक बार फिर से वो आम जन्रता के बीश में जाएंगे उनसे बात शीद करेंगे और बिहार को विकास की ओर लेकर जाएंगे साथी साथ नितीश कुमार पर जम कर उन्होंने हमला भी बोला है बिहार के सियासी गलियारों